जब भी हम रीजनिंग की तैयारी करते हैं तो जो हमारे अल्फ़ाबेट्स होते हैं ए बी सी डी, उनका जो पोजीशंस होता है, रीजनिंग की तैयारी में इन alphabet पोजीशंस का बहुत बड़ा रोल होता है। मैं आपको बताऊंगा कि इन alphabet पोजीशंस को आप बहुत कम समय में और कुछ ऐसे बेसिक ट्रिक मैं आपको बताऊंगा जिसके ज़रिए आप alphabet के पोजीशन को कभी भूल ही नहीं सकते। तो चलिए, मैं राहुल प्रसाद XENIUM FOR SUCCESS में आपका स्वागत करता हूं और शुरुआत करते हैं alphabet पोजीशन के बेसिक ट्रिक जिससे आप उनके पोजीशन को याद रख सकते हैं। तो आप देख रहे हैं कि alphabet के जो पोजीशंस है, पोजीशन ऑफ alphabet का कहने का मतलब ये है कि अगर मैं आपसे बोलूँ कि आर, आर का पोजीशन क्या होगा, मतलब आर ए बी सी डी में जब हम लिखते हैं तो आर का जो पोजीशन होता है, टोटल 26 अल्फ़ाबेट्स हैं, तो 26 alphabet में आर का पोजीशन क्या होगा, 18 होगा। तो हम कैसे तुरंत पता कर सकते हैं? और एग्जाम में जब हम रीजनिंग का कोई क्वेश्चन करते हैं तो उसमें alphabet से जो क्वेश्चन आते हैं, alphabet सीरीज से क्वेश्चन आते हैं, उसमें alphabet का जो पोजीशन होता है उसका बहुत बड़ा रोल होता है। तो चलिए आज हम इसी सेशन में alphabet के पोजीशन के बारे में देखते हैं। देखिए यहाँ पर जो मैंने लिखा है alphabet के पोजीशन, मतलब ए ये जो लिखा है और उसके नीचे जो लिखा है वो उसके पोजीशंस है, ए उसके बी के, बी के उसके पोजीशन है ए बी सी डी। तो बेसिकली हम क्या करते हैं, हमें दो चीज़ों की यहाँ पर ज़रूरत पड़ती है। दो चीज़ें हम कभी, कभी भी हम जब भी रीजनिंग की तैयारी करेंगे तो हमें दो चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। एक तो है उस alphabet का पोजीशन और दूसरा है उस alphabet के अपोजिट। जैसे मैं बोलूँ डी का अपोजिट क्या होगा, डी का अपोजिट होगा डी डब्ल्यू, पी का अपोजिट क्या होगा, पी का अपोजिट होगा के। ठीक है, तो आज मैं इस सेशन में मैं अपोजिट की बात करूं, यहां पर आपको कभी भी, आप कभी भी किसी टीचर से पढ़ते हैं तो आपको बोल दिया जाता है कि आप एग्जाम में क्या करना, एग्जाम में पेपर में आप ए बी सी डी ऐसा एम तक लिखना और एम के नीचे फिर एन से ऐसा लिखना, तो ये दोनों एक दूसरे के अपोजिट होते हैं। अब एक बात बताओ, एग्जाम में आप इतना लिखोगे फिर इसका अपोजिट निकालोगे, सवाल का जवाब लाना इंपॉर्टेंट नहीं है, जवाब कितना कम समय में लाओगे ये इंपॉर्टेंट है। तो कम समय लाने के लिए मुझे उनके पोजीशंस के अपोजिट पोजीशंस को याद रखना पड़ेगा, उस alphabet के पोजीशन को याद रखना पड़ेगा। Alphabet के पोजीशन का जो अपोजिट वाला पोजीशन है मैं इसको आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। आज मैं इस वीडियो में सिर्फ alphabet के पोजीशंस के बारे में बताने वाला हूं। ठीक है, देखिए ब-, बहुत सारे जगह पर आपको alphabet के पोजीशंस के बारे में बोला जाता है कि आप इजोटी याद कर लीजिए, ई जे ओ टी वाई। इजोटी क्या है, ये पाँच पाँच के इंटरवल में जो alphabet के पोजीशंस है उसके नंबरिंग है। ई का पोजीशन 5 होता है, जी का पोजीशन 10, ओ का 15, टी का 20 और वाई का 25। और फिर आपसे कहा जाता है कि अगर ओ के बाद पी का बोले तो पहले ओ का पोजीशन आप याद रखिए 15, ओ के बाद पी क्या है, पी का पोजीशन 15, ओ के बाद पी आता है तो पी का 16 निकालो। तो अगर मुझे आर का निकालना होगा तो पहले मुझे ओ का निकालना पड़ेगा, ओ फिर पी फिर क्यू फिर आर फिर 15 16 17 और फिर जाके मैं इसको बोलूंगा 18। नहीं सर, ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना। क्या ये फिर जो इजोटी है वो मेरा कोई काम का नहीं है, इजोटी काम का है। मैं इजोटी को यूज करता हूं, लेकिन यूजी को, इजोटी को यूज हम alphabet के पूरे पोजीशंस को याद करने के लिए नहीं करेंगे। हम क्या करेंगे, हम इस इजोटी को यूज सिर्फ इन्हीं लेटर्स के पोजीशन को याद करने के लिए करेंगे। तो आप याद कैसे करेंगे, आप याद रखना ई का पोजीशन है पांच, आप मेरे साथ बोलो ई पांच, ई पांच, ई पांच, और जे का पोजीशन है जे दस नहीं जे टेन, ये ज्यादा अच्छा सुनने में लगता है। तो ई पांच, J ten, J ten, O, O पंद्रह, ओ पंद्रह। मैंने क्या बोला, ई को बोलो पांच, ई पांच, जे टेन, ओ पंद्रह, ठीक है, ओ पंद्रह, और T twenty, T twenty match तो आपको पता ही होगा, तो टी का पोजीशन टी ट्वेंटी और वाई का ट्वेंटी फाइव, आपको ये याद रखना है। तो कैसे याद रखोगे, ई पांच, जे टेन, ओ पंद्रह, टी ट्वेंटी, वाई ट्वेंटी फाइव। हमने जो इजोटी है, इस इजोटी का इस्तेमाल सिर्फ इन्हीं लेटर्स के पोजीशंस को याद करने के लिए किया है। अब हम आगे चलते हैं, ठीक है। अब देखो A B C D, A का पोजीशन वन है, बी का पोजीशन टू है, सी का पोजीशन थ्री है, डी का पोजीशन फोर है। इन्हें याद करने के लिए मुझे कोई भी ट्रिक की जरूरत नहीं है, मुझे ए बी सी डी तक तो याद है ही। आगे चलते हैं, अगर ई का पोजीशन बोले तो अभी हमने बोला ई का पोजीशन क्या, कैसे, क्या याद करने के बोला था मैंने, ई पांच, हमने याद किया ई का पोजीशन ई पांच, ई पांच, बार बार ये बोलते रहो ई पांच, ओके। अब आते हैं सिक्स, सिक्स के लिए याद रखना जो फिक्स है, जो फिक्स है वो सिक्स है, जो फिक्स है, जो फिक्स है, जो फिक्स है वो सिक्स है, जो फिक्स है वो सिक्स है। मतलब एफ से आपको याद रखना है फिक्स, और याद रखना है जो फिक्स है वो सिक्स है। तो एफ का पोजीशन अब क्या हो गया, एफ का पोजीशन हो गया सिक्स, जो फिक्स है वो सिक्स है, ठीक है, एफ का पोजीशन सिक्स। ओके चलते हैं जी। अब जी को मुझे कैसे याद रखना है, देखिए सर अगर आप जी को ध्यान से देखें तो जी के साथ आपने ध्यान से अगर जी को देखा तो जी के साथ आपको एक सेवन नजर आ रहा होगा, है ना। मतलब जब हम जी को लिखते हैं तो जी के साथ एक सेवन हम उसके साथ लिखते हैं, तो जी का पोजीशन क्या हो गया, जी का पोजीशन हो गया सेवन। जब हम जी लिखते हैं, जब भी आप जी लिखते हो तो जी के साथ एक सेवन अपने आप नहीं लिख देते हो, तो जी का पोजीशन क्या हो गया, जी का पोजीशन हो गया सेवन, ठीक है। एच का पोजीशन देखते हैं, जब हम एच लिखते हैं, ठीक है, जब हम एच लिखते हैं तो अगर हम एच को थोड़ा सा ऊपर वाला ऐसे मिला दें और नीचे वाला ऐसे मिला दें तो अब आपको कैसा नजर आ रहा है, बोले सर ये तो अब मुझे एक एट की तरह नजर आ रहा है। तो एच का पोजीशन क्या होगा, एच का पोजीशन होगा एट। मतलब जब भी आप एच को देखें और विजुअलाइज करें कि एच किस तरह से दिखता है, तो एच हमें ऊपर वाला पोजीशन को अगर मिला दे, अगर मैं सेम कलर से मिला दूं ऊपर वाले पोजीशन को और नीचे वाले पोजीशन को, तो आपको नजर में आएगा कि ये एक एट लिखा हुआ है, है कि नहीं। देखिए एक एट की तरह नजर आ रहा है। तो एच का पोजीशन क्या होगा, हमने ये एच लिखा और हमने इसको ऊपर से मिला दिया और नीचे से मिला दिया, तो एच हमारा एट की तरह नजर आने लगा। तो एच का पोजीशन क्या हुआ, एच का पोजीशन हुआ एट।
उसी तरह आई का पोजीशन देखते हैं। आई जब हम कर्सिव में आई लिखते हैं तो किस तरह से नजर आता है, ये नाइन की तरह नजर आता है। तो आई का जो पोजीशन है वो क्या हुआ, आई का पोजीशन नाइन हुआ, ठीक है। जो जो मैं बात कर रहा हूं उसको थोड़ा सा दिमाग में रखते जाइएगा, कभी नहीं भूलिएगा, ये मेरी गारंटी है, ठीक है। जे अभी मैंने याद किया, जे का पोजीशन जे टेन हमने याद किया, J ten J ten J ten याद कर लो, जे का पोजीशन टेन, जे का पोजीशन टेन, ओके। आगे चलें, उसके बाद अगर बोले के, अभी तो आईपीएल का मैच चल रहा है, आपको याद होगा, किंग्स इलेवन पंजाब, ठीक है, एक टीम है किंग्स इलेवन पंजाब, तो के का पोजीशन क्या हो गया, के का पोजीशन हो गया इलेवन, के का पोजीशन इलेवन। तो याद रखिएगा किंग्स इलेवन पंजाब मतलब के का पोजीशन क्या हुआ, के का पोजीशन इलेवन हुआ, ठीक है। उसी तरीके से आगे चलते हैं एल। जब हम एल लिखते हैं, एल ऐसा लिखते हैं ना, तो एल के लिखने के लिए आप कितनी लाइन का इस्तेमाल करते हैं, वन, ऐसा किया वन और टू। तो ऐसा याद रखिएगा कि जब हम एल लिखते हैं तो एल के लिखने के लिए हम दो लाइन का इस्तेमाल करते हैं। तो एल का पोजीशन क्या हुआ, एल का पोजीशन हुआ बारह, ठीक है। आगे चलें एम, जब मैं एम लिखता हूं सर, आप देखो एम ऐसा लिखते हो, आप एम ऐसा लिखते हो, अगर एम के इस वाले पोर्शन को राउंड कर दिया जाए तो आप देखो एम आपको तीन की तरह नजर आने लगेगा। तो यही वाला तीन हमने यहां लिखा है। और आप एम का पोजीशन तीन लिखते हैं तो एम तीन के बाद तीन तो नहीं हो सकता क्योंकि तीन तो सी है, ठीक है। ट्वेंटी थ्री नहीं हो सकता क्योंकि ट्वेंटी थ्री तो जेड के आसपास है, एम कहीं बीच में होगा, तो ये क्या होगा, एम का पोजीशन तेरह होगा, थर्टीन होगा, ठीक है। तो समझ में आया एम का पोजीशन कैसे याद रखना है। बस इतना याद रखना है कि जब हम एम को लिखते हैं तो ऊपर राउंड कर देते हैं तो एम का पोजीशन क्या हो जाएगा, एम का पोजीशन थर्टीन हो जाएगा, ओके। एन की बात करें, चिल्ड्रन डे कब मनाते हो सर, चिल्ड्रन डे मनाते हो आप चौदह नवंबर को, है ना। आप चौदह नवंबर को चिल्ड्रन डे मनाते हो तो याद रखिएगा फोर्टीन नवंबर, फोर्टीन नवंबर, नवंबर से एन है और एन का पोजीशन फोर्टीन है, तो एन जब भी आएगा चौदह नवंबर, मतलब एन का पोजीशन चौदह है, ठीक है, क्लियर हो गया। आगे चलते हैं ओ, अभी हमने बोला याद रखना है, ओ को क्या याद रखना है, ओ को याद रखना है ओ पंद्रह, ओ पंद्रह, ठीक है, ओ पंद्रह, ओ पंद्रह याद रखना है, ठीक है। पी, देखो जब हम पी लिखते हैं तो आप ऐसा पी लिखे, मैं नीचे से अगर इसको राउंड कर दूं तो यह मुझे एक छह की तरह नजर आने लगेगा, उल्टा छह, ठीक है, उल्टा छह और एक लाइन खींच दूं तो ये सिक्सटीन की तरह नजर आएगा। इसको सीधा करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, सीधा एक, अ, सिक्सटीन की तरह नजर आएगा। तो पी का पोजीशन क्या हो गया, पी का पोजीशन हो गया सिक्सटीन, मतलब पी को जब हम थोड़ा सा आगे राउंड करते हैं तो ये छह की तरह नजर आता है, तो छह तो हमारा जो फिक्स है वो सिक्स है, मतलब एफ है। सिक्स पोजीशन किसका है, सिक्स पोजीशन एफ का है, मतलब सिक्सटीन पोजीशन कितना होगा, सिक्सटीन पोजीशन जो होगा वो किसका होगा, वो पी का होगा। बात समझ में आया? आगे चलते हैं। क्यू का पोजीशन, जब आप क्यू लिखते हैं तो आप देखिए जब आप क्यू लिखेंगे तो क्यू के साथ अब एक सेवन इसके साथ भी लिख देते हैं, तो जी का पोजीशन तो सेवन था, लेकिन क्यू के लिए हम सेवन लिखे हैं तो क्यू के लिए सेवन है, इसका मतलब क्यू का पोजीशन क्या होगा, क्यू का पोजीशन होगा सेवनटीन। बात समझ में आया? क्यू का पोजीशन क्या होगा, क्यू का पोजीशन सत्रह होगा। आपको क्लियर हो गया? आगे चलते हैं।
आर, जब आप आर लिखते हो तो सर अगर मैं ये वाला पोर्शन को मिला दूं, ऐसा बंद कर दूं इसको, तो आप देखो कि आपको आर एक एट की तरह नजर आने लगेगा। लेकिन एट तो मैंने एच को बनाया था, ठीक है, क्योंकि एच तो ए के नज़दीक था तो वो एट हो जाता, लेकिन आर को जब मैंने इसको बनाया तो ये एट की तरह नजर आने लगा, तो एक्चुअली में आर क्या हो गया, आर एटीन हो गया, ठीक है। तो मतलब जब भी आप आर लिखते हो तो अगर मैं इसको मिला दूं तो ये आठ की तरह नजर आने लगेगा और ये क्या हो जाएगा, अट्ठारह हो जाएगा। तो आर का पोजिशन क्या हुआ, आर का पोजिशन एटीन हुआ। बात समझ में आया, आर का पोजीशन एटीन हमें ऐसे याद रखना है। ओके, आगे चलते हैं। एस, एस का पोजीशन अगर मैं इसको मिला दूं, एस में अगर मैं इसको मिला दूं यहां से, तो आप देखिए आपको एस कैसा नजर आने लगा। अब आपको एस एक नाइन की तरह नजर आने लगा। अब इसके आगे एक लाइन खींच देते हैं तो एस का पोजीशन कैसा हो गया, एस का पोजीशन हो गया नाइनटीन। इसका मतलब एस जो है उसका पोजीशन क्या है, नाइनटीन है। और कैसे शॉर्टकट में याद रखना है, क्लियर हुआ? एक दो बार प्रैक्टिस करेंगे कभी भी नहीं भूलेंगे, ये मेरी गारंटी है, ठीक है। आगे चलते हैं। टी, अभी हमने बोला ये हमारे टी ट्वेंटी मैच, तो टी के लिए हमें याद रखना है टी ट्वेंटी का जो हमारा मैच होता है वो हमें को याद रखना है T twenty match, T twenty, ठीक है। यू, यू के लिए आपको याद रखना है कि आपने एक बंदा देखा है जिसके टी शर्ट पे इक्कीस लिखा हुआ है, तो वो बंदा बहुत यूनिक नजर आ रहा है, ठीक है। तो आपको याद रखना है यू के लिए क्या याद रखना है, यू के लिए याद रखना है यूनिक इक्कीस, यू के लिए याद रखना है यूनिक इक्कीस। मतलब आपने एक बंदा देखा, वो बहुत, उसके टी शर्ट पर एक इक्कीस लिखा हुआ था, तो उस बंदा को देखने में बहुत अच्छा लग रहा था वो, इसलिए उसको मैंने बोल दिया बहुत यूनिक है तुम्हारा टी शर्ट, इसलिए याद रखना यू से हो गया यूनिक इक्कीस, यू से यूनिक, यार तुम बहुत यूनिक लग रहे हो, तुम्हारा टी शर्ट बहुत यूनिक है, दैट इज यूनिक इक्कीस। ओके, आगे चलते हैं। We, सर we में क्या होता है, जब भी आप कभी सेल्फी लेते हैं, ठीक है, सेल्फी लेते हैं तो आप ऐसे करते हैं ना, ऐसे उंगलियां ऐसे करते हो, ऐसे दो उंगली निकालते हो, दो उंगली का मतलब ऐसे दो उंगली का मतलब टू, तो मतलब टू मतलब ट्वेंटी टू, ठीक है। तो वी का पोजीशन क्या होगा, ट्वेंटी टू होगा। ओके, आगे हैं डब्ल्यू। देखिए डब्ल्यू को आप जब लिखते हो तो डब्ल्यू जब आप ऐसा लिखते हो तो नीचे ऐसे राउंड होकर देते हो, अगर मैं इसको नीचे से राउंड कर दूं तो कुछ इस तरह से दिखेगा, तो ये थ्री की तरह नजर आता है। तो थ्री तो सी हो गया और तेरह तो एम के लिए होता है, क्योंकि ये तो एम बीच में आता है और ये जेड के बहुत पास है, तो ये थ्री है, इसका मतलब इसका पोजीशन अगर आगे टू लगा दूं तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा ट्वेंटी थ्री। तो डब्ल्यू को मैंने थोड़ा सा राउंड कर दिया तो ये थ्री के जैसा दिखने लगा और इसका पोजीशन हो गया ट्वेंटी थ्री। होप आपको बात समझ में आया होगा, ठीक है। बाकी एक्स वाई जेड तो नजदीक है जेड के, तो तुरंत निकाल सकते हैं। एक्स का है ट्वेंटी फोर, वाई का ट्वेंटी फाइव और जेड का ट्वेंटी सिक्स। अब मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा कि कोई भी लेटर उसका अपोजिट आप कैसे याद रख सकते हैं और तुरंत याद होगा बहुत आसान तरीके से, जितने आसान तरीके से आपने इसको याद रखा था। एक थोड़ा सा बात करते हैं फटाफट, आपने जितना भी पढ़ा है मैं आपको बताता हूं, आप तुरंत आप बता सकते हैं। आर का पोजीशन क्या होगा, बोलोगे सर इसको राउंड करेंगे, आर का पोजीशन एटीन, ओके। एम का पोजीशन थर्टीन, याद हो रहा है आपको, याद है। के, के के लिए किंग्स इलेवन पंजाब, ये रहा किंग।
एन का चौदह नवंबर। ठीक है, पोजीशन फटाफट फटाफट याद हो गया, एक दो बार प्रैक्टिस कीजिएगा आपको याद होगा। होप आपको ये ट्रिक समझ में आई होगी और पसंद भी आया होगा। अगर पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर जरूर कीजिए। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, फिर मुलाकात होगी। नमस्कार, बाय बाय।